Hello traders, welcome to my channel price action matter. है दोस्तों, अभी हम लोग यहाँ पे देखेंगे निफ्टी का व्यू एंड uh, कुछ अच्छे स्टॉक्स हैं जो आज क्योंकि मार्केट में कुछ स्टॉक्स में आपको तेज़ी देखने को मिली है एंड हम लोगों ने इसको प्रेडिक्ट भी किया था एंड कल आप लोगों को जो जैसा एनालिसिस बताया था ऑलमोस्ट uh, उसी तरीके का हमें स्टॉक्स में देखने को मिला। एंड आप देखोगे कि दो तीन दिन से मैं यहाँ पे आप देख पा रहे होगे बजाज फाइनेंस को लेके बहुत बोल रहा था एंड uh, अभी फ़िलहाल आप देखोगे कि आज के दिन बजाज फाइनेंस ऑलमोस्ट छः परसेंट अप था, उसके बाद में ये एक रिजेक्शन लिया है एंड एकदम जो हमारा जो सपोर्ट जोन था वहीं से ही प्राइस ऊपर गया है। एंड कल का एनालिसिस जरूर देखिएगा बजाज फाइनेंस का। हालांकि हम लोगों को यहाँ पे एक उम्मीद थी इस लेवल के ब्रेकआउट पे, बट फिलहाल दो दिन मार्केट निगेटिव रहा। एंड उसके बाद में देखिए एग्जैक्टली जैसे मैंने बताया था कि इस कैंडल का लो लेके प्राइस नीचे से बाउंस हो सकता है, तो वही सेम चीज़ यहाँ देखने को मिली। एंड सेम आपको जोमेटो में भी मैंने आपको क्या बताया था, अगर अगर आप लोग मन से वीडियो देखते हैं तो आपने ज़रूर सीखा भी होगा कुछ। एंड देखिए जोमेटो में कल कल का जो मैंने वीडियो बनाया था उसमें मैंने क्लियर वे में आपको बताया था कि प्राइस जो है यहाँ तक आ सकता है, मींस फोर आवर में टू हंड्रेड ई एम ए तक आ सकता है, उसके बाद ये ऊपर जाएगा। तो and then you can see कि प्राइस एग्जैक्टली उसी तरीके से बिहेव किया है। अगर आपने इसमें इंट्राडे भी किया होगा तो भी एक अच्छा पैसा बना होगा, क्योंकि अगर इसका हम यहाँ से मूव चेक करें तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट दस परसेंट यहाँ पे हमें सिंगल डे में मूव दिखा है जोमेटो के स्टॉक में। एंड uh, जैसा हम लोगों ने बताया था ये गैप एंड उसके बाद में यहाँ की लिक्विडिटीज़ ये सारी मार्केट लेके अब ऊपर जा रहा है। तो ये दो स्टॉक्स थे जो कल आपको कल के एनालिसिस में मैंने बताया। एंड अभी हम लोग निफ्टी का एनालिसिस देखेंगे, फिर कुछ स्टॉक्स हैं जहाँ पे अब रिवर्सल दिख रहा है, एक बार वहाँ पे रिस्क लिया जा सकता है, तो उन स्टॉक को भी देखेंगे। एंड अभी सबसे पहले निफ्टी में देखो क्या हुआ है। आ, मैं डेली का टाइम फ्रेम लगा लेता हूँ। एंड देखिए डेली में जो कैंडल बनी है ना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए जो लेवल दिया गया था ऑलमोस्ट वहीं से ही निफ्टी ऊपर आ गया। चौबीस सौ का लेवल हम लोगों ने बोला था एंड थोड़ा सा नीचे जाके निफ्टी ऊपर ही क्लोजिंग दिया है। इंपॉर्टेंट लेवल था ये, एक साइकोलॉजिकल लेवल था। एंड साथ ही साथ जो ये कैंडल स्टिक बनी है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एंड uh, इस कैंडल स्टिक को क्या बोलते हैं आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। एंड मोस्टली मैंने देखा है जब भी मार्केट फॉल आता है, एक बड़ा फॉल आता है एंड इस तरीके की कैंडल बनती है, ठीक है, तो क्या होता है प्राइस यहीं से रिवर्स कर जाता है, हाई प्रोबेबिलिटी होती है। अब इसके जो हाई है ये अगर ब्रेक होते हैं नेक्स्ट डे में तो आपको यहाँ से एक काफ़ी अच्छा रिवर्सल दिखाई देगा। एंड ये सारी चीज़ें कहाँ पे हो रही हैं, अगर फोर आवर में चल के देखोगे तो आपको क्लियर वे में समझ में आएगा कि ये टू हंड्रेड ई एम ए के पास में ये चीज़ें हो रही हैं। तो अगर अब ये हाई ब्रेक होता है मीन्स two four six zero six का लेवल, तो आपको अगेन यहाँ से एक रिवर्सल स्पॉट हो सकता है। एंड देखिए कल फोर आवर का एनालिसिस में आपको बताया भी गया था। एंड देखिए फर्स्ट हाफ मार्केट का पॉजिटिव रहा, उसके बाद में एक सेलिंग देखने को मिली है।
तो अभी भी आ, कहीं ना कहीं प्रेशर है एंड जो बड़े टाइम फ्रेम है, अगर आप देखोगे बड़ा टाइम फ्रेम, तो बड़े टाइम फ्रेम में आप देखोगे तो अभी निगेटिविटी बनी हुई है। दैट इज़ वाई ये चार फोर आवर का जो टाइम फ्रेम है थोड़ा बहुत अब मूव दिखा सकता है, बट बड़े टाइम फ्रेम से वो नहीं जीत सकता है। तो अभी फ़िलहाल बड़े टाइम फ्रेम में भी देखो निफ्टी एक टू ट्वेंटी ई एम ए के सपोर्ट पे है, बट अभी इसके नीचे ही है ये, अभी कैंडल क्लोज नहीं हुआ है। तो वो भी देखना होगा कि ये कैंडल कैसा बिहेव करता है, एंड अगर क्लोज होता है तो कहीं ना कहीं और भी नीचे आ सकते हैं। तो बहुत मैं कहूँगा कि बहुत खुश होने की ज़रूरत नहीं है, बट हाँ कुछ स्टॉक्स हैं जहाँ पे रिजल्ट्स अच्छे आए तो उनको हम लोग ज़रूर एनालाइज कर सकते हैं। एंड uh, तो सबसे पहला जो हमारा स्टॉक है, देखिए आपको ये ये स्टॉक दिया गया था Aegis Logistic, तो इसमें भी आपने क्या देखा डेली टाइम फ्रेम में अभी देखोगे जो हमारा लेवल था वो इंटैक्ट है, इसके ऊपर आप इसमें एक बाइंग प्लान कर सकते हो, ठीक है। पहला तो स्टॉक ये हो गया। दूसरा देखिए टीटागढ़ के बारे में बताया था मैंने एंड uh, कुछ इंपॉर्टेंट लेवल थे, बट आप देखोगे कि ये स्टॉक यहाँ से बाउंस किया है, जो कि ये गैप था जो कि आपको वीडियो में मैंने बताया था, ये जो गैप आपको दिख रहा होगा, इस तरीके के गैप्स अच्छे वे में काम करते हैं। एंड uh, आप देखोगे कि यहाँ से स्टॉक में रिवर्सल आया एंड uh, जो मेन स्विंग ट्रेडिंग कब बनेगी आपकी इस लेवल के ऊपर, ठीक है। जोमेटो का मैंने आपको क्लियर कर ही दिया है। अब जो मेन स्टॉक्स हैं, सबसे पहला स्टॉक हम लोग लेके आए हैं Zensar टेक्नोलॉजी के। एंड देखिए आईटी के जो स्टॉक्स हैं उसमें एक तेज़ी है अभी, क्योंकि रिजल्ट्स अच्छे आ रहे हैं, ठीक है। आप देखोगे COFORGE, एम्फेसिस, विप्रो, इन सब ने काफ़ी अच्छे रिजल्ट पोस्ट किए, तो इस वजह से इन स्टॉक्स में भी आपको फ़ायदा दिखाई दे सकता है। एंड आप देखोगे कि यहाँ पे किस तरीके से एक डाइवर्जेंस हमें देखने को मिल रहा है, आर एस आई डाइवर्जेंस है जो इस तरीके से प्राइस नीचे जा रहा है। एंड यहाँ पे आप देखोगे आर एस आई की वैल्यू अप जा रही है, तो दैट मीन्स कि यहाँ से एक रिवर्सल स्पॉट हो सकता है। एंड uh, अब इसमें कैसे आप ट्रेड प्लान कर सकते हो, तो देखिए दो तरीके हैं। पहला तो थोड़ा रिस्की तरीका है कि आप यहाँ के स्टॉप लॉस लगा के यहाँ पे एंट्री कर लो, ठीक है, बट उसमें थोड़ा सा ये बड़े स्टॉप लॉस आपके हो जाएंगे। तो, तो दूसरा तरीका क्या है, आप वन आवर में जाओ एंड देखिए वन आवर में अब अगर ये लेवल ब्रेकआउट होता है, ठीक है, या तो यहाँ पे एक रेंज बनने दो, इस तरीके से मार्केट लिक्विडिटी क्रिएट करेगा एंड उसके बाद जब ये ब्रेक होगा तब लेना और यहाँ के स्टॉप लॉस लगाना, ठीक है, तो आपके लिए बेटर ट्रेड हो जाएगा। या फिर ये नीचे अगर आता है, यहाँ से बाउंस मिलता है आपको फिबोनाची के फिफ्टीन परसेंट एरिया से, तब भी आपके लिए बेटर है, ठीक है। यहाँ पे भी एंट्री लोगे तो स्टॉप लॉस यहाँ रहेंगे तो कम हो जाएंगे, बट अगर सीधे सीधे यहीं पे ले लोगे तो अभी कोई कंफर्मेशन नहीं है, अभी यहाँ से ये अगेन नीचे भी आ सकता है, तो फिर आपका साइकोलॉजी गड़बड़ हो सकता है। तो ये अभी अगर स्टॉक को बुलिश होना है तो वो यहीं से ही आप एंट्री ले लोगे आप, तो आपको एक अच्छा मिलेगा यहाँ से एंट्री, ठीक है। एंड अभी ग्रीन कैंडल बनी हुई है एंड जब सही लॉजिक हो, एंड अभी भी देखिए मार्केट टफ है, तो आप लोग को अपने स्टॉप लॉसेस का ध्यान रखना है, ठीक है। दूसरा स्टॉक है यहाँ पे दोस्तों COFORGE का एंड देखिए यहाँ पे भी एक अच्छा स्विंग बना हुआ है, first candle, second and third. And आपको मैंने कई बार बताया भी है। एंड देखिए वॉल्यूम्स अच्छे हैं, अर्निंग अच्छी आई है। आप कल के लिए ये लेवल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। इस लेवल के ऊपर अगर ये प्राइस निकलता है तो अगेन इसमें आप इंट्राडे प्ले कर सकते हो, ठीक है। तो इस स्टॉक को भी आप रख सकते हो यहाँ पे फोर आवर में आप देख लो चाहे एंड वन आवर में भी देखोगे तो आपको स्टॉक जो है देखिए twenty E M A and two hundred E M A का क्रॉस ओवर हुआ एंड यहीं से स्टॉक ऊपर निकला। अब यहाँ पे क्या कर रहा है, खुद को कंसोलिडेट कर रहा है, एक रेंज बना रहा है। तो जैसे ही ये ट्वेंटी एम ए के पास में प्राइस आएगा तो एक ब्लास्ट आ सकता है, तो वो चीज़ आपको याद रखनी है, ठीक है। एंड uh, ये वाला स्टॉक थोड़ा रिस्की ज़रूर हो सकता है क्योंकि ये ट्वेंटी ई एम ए पे चल रहा है, ठीक है। बाकी जो मैंने बताया वो सारे two hundred E M A के पास में, तो उसमें डरने की उतनी ज़रूरत नहीं, बट इसमें भले ही रिजल्ट पॉजिटिव आए हैं बट देखना पड़ेगा आपको, ठीक है। एंड नेक्स्ट स्टॉक है V B L. V B L भी काफ़ी अच्छा है। एंड आप देखोगे कि इस तरीके से ये ट्वेंटी ई एम ए से, sorry two hundred E M A से बाउंस किया एंड ट्वेंटी ई एम ए के ऊपर क्लोजिंग किया, तो अब ये भी स्टॉक पॉजिटिव है। एंड इसके भी हाई को आप प्ले कर सकते हो, हालांकि इसमें आप चाहते तो स्मार्ट एंट्री होती तो पहले हो जाती, बट अभी तब हम, हम लोगों ने डिस्कस नहीं किया था। एंड आप देखोगे कि यहाँ से पहले मैंने इस ये लेवल आप लोगों के लिए शेयर किया हुआ है, ठीक है। एंड uh, तब हमारी एंट्री नहीं हुई थी। एंड उसके बाद देखिए यहाँ से प्राइस नीचे आया, अगेन ऊपर जा रहा है एंड आर एस आई भी स्ट्रांग हो रहा है, तो इसका ब्रेक होते ही एक और अच्छा मूव यहाँ से आ सकता है, क्योंकि बाकी के जो ये जो बेवरेजेस रिलेटेड या अल्कोहल रिलेटेड स्टॉक्स है इसमें आपको तेज़ी देखने को मिल रही कुछ स्टॉक्स में। एंड ये स्टॉक अभी उतना चले नहीं है, ठीक है, इसलिए आपको बताया गया है, तो इस स्टॉक पे भी आप नज़र रख सकते हो। एंड uh, उसके बाद में दोस्तों ये स्टॉक है JB Chemicals. तो यहाँ पे कैसे हम लोग प्ले कर रहे हैं, यहाँ पे देखिए सबसे पहले तो आपको मैं जो एक लर्निंग पॉइंट है, देखिए first candle, second and third, इसकी कंडीशंस होती है। देखिए अब जो ये बीच वाली कैंडल है इसने इस कैंडल का लो लिया है एंड थर्ड कैंडल ने इसके हाई के ऊपर क्लोज किया है, तभी एक वैलिड स्विंग बनता है। एंड ऐसी जगह से मार्केट रिवर्स लेती है, ठीक है। एंड देखो यहाँ पे वही चीज़ होते हुए दिख रही है। अभी फ़िलहाल क्या है, अभी फ़िलहाल एक रेंज बन रही है एंड ट्वेंटी एम ए पे स्टॉक आ चुका है, तो अब R S I just fifty sorry sixty के पास में ही है, तो यहाँ से कोई ब्रेकआउट होगा तो एक बड़ा मोमेंटम आ सकता है। एंड ये सारे स्टॉप लॉस यहाँ पे हंट होंगे, तो एक बड़ी मोमेंटम आ सकती है, तो इसको भी ध्यान रखेंगे आप लोग, ठीक है। इस स्टॉक को इंट्राडे में भी प्ले कर सकते हो और अगर स्विंग ट्रेडिंग लेना चाहते हो तो ट्वेंटी एम ए के नीचे स्टॉप लॉस लगा के इसमें एंट्री कर सकते हो, ठीक है। एंड उसके बाद में एक स्टॉक है मैक्स फाइनेंशियल सर्विसेज लिमिटेड का, तो इसमें क्या आपको दिखाई दे रहा है, इस स्टॉक में आप देखोगे एक अच्छा कंसोलिडेशन है एंड कंसोलिडेशन के बाद में यहाँ से एक अच्छा ब्रेकआउट है। अब इसको कैसे प्ले कर सकते हो, इसमें थोड़ा वेट करना पड़ेगा आपको एंड एक बार प्राइस ट्वेंटी एम ए पे आ जाए उसके बाद ही आप इसमें एंट्री बना सकते हो, ठीक है। एंड इसको अपने रडार में ज़रूर रखना क्योंकि एक लंबी रेंज का ब्रेकआउट हुआ है एंड ट्वेंटी एम ए से कोई बाउंस मिलता है या फिर अगेन इस गैप पे आता है तब आप यहाँ से इसको प्ले कर सकते हैं। तो दोस्तों जो है इस तरीके से आप अपने स्टॉक को प्ले कर सकते हैं एंड जैसा भी आपको एनालिसिस लगा है मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, see you, take care.